हेलो दोस्तो सेनिक संगम में आपका फिर से स्वागत है दलहोजी स्रीज की इस दूसरी वीडियो में आज हम कवर करेंगे देमकुन पीग जो कि बिगनर्स के लिए वन आप दे बेश्ट ट्राइक माना जाता है तो चलिए हमारे साथ इस सफर का लोच पुठा में गांधी चौक पर हमारा होटल था यहां से करीब 15 किमिटर दूरी पर देनकुन पीक का स्टार्टिंग पॉइंट है जैसा कि आप मेरे साथ देख पा रहे हो यह रास्ता आपको अतुल निय लैंड्सकेप आफर करने वाला है रोड की कंडिशन बहुत अच्छी है तो स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुंचने में आपको किसी तरगे कोई परशानी नहीं होने वाली है इवन इतनी शांदार रोड है इतना अच्छा व्यू यहां से आता है कि आप बॉलिवोड का वो गाना है न आप वो गुन गुनाने का मन करेगा कि मंगिल से बहतर लगने लगे हैं यह रास्ता यही तो रोड ट्रिप का मजा है दोस्तों आज के हमारी ट्रैकिंग का समिट पॉइंट डलहुजी का हाइस पीक है जो की 2755 मीटर की उचाई पर इस्तित है तो यहां से आपको पूरी वैली का अल्टिमेट विव मिलने वाला है यह चोटा ट्रैक होगा आना जाना मिला के आई तिंक पांच से चे किलोमेटर का टोटल ट्रैक है तो यह बिगनर के लिए अच्छा है इवेन अगर आप इसी बच्चे के साथ आ रहे हो तो भी आपको कोई परशानी नहीं होगी हां दोस्तों तो हम देनकुंड आ गए और जहां से हमें लाज वीडियो बनाया था दलोजी से वहां से हमें अल्मोस्ट 45 मिनिट लगा यहां पर तो इधर एरफोर्स एरिया और यह है एल्ग्री पॉइंट यहां से अल्मोस्ट 3 कमिटर की इतना मैंने पता किया है तो स्टार्ट करते हैं बहुत है अच्छा बहुत है दरोर है जबरस्ट सो लेट्स केट स्टार्ट हो गया है और जैसा कि आप देख रहे हो काफी पक्की ट्रेल बनाई हुई है तो ज नॉर्मल सूस पे भी ट्रैकिंग कर सकते हो जैसा मुझे लग रहा है अब है तो यह देखव आप गजब का नजारा है पकी ट्रेल्स है शांत सा मौसम है तो अच्छा लग रहा है तो यह काफी स्थीप स्थीप ट्रैकिंग है तो ट्रेल बहुत अच्छा बनाई है विव अब देख सत्यों क्या शांदार है नहीं भी नहीं करना है तो यहां पर आपको खरगोश और सारी चीज़े मिल जाएंगी अगर आपको वीडियो शूट कराना है फोटो शूट कराना है और अब आप जैसे की देख सकते हो यहां से 1.3 किलोमेटर से हम बीच में हैं ट्रैक के गजब कम उसम पीछे चिडियों की किरियो मोगोडों के आवाजे सुन रहे हो गया और आप 900 मिटर पचा है ट्रैक और बहुत ही अच्छा कोई है ही नहीं आप पर अकेले आप पीस्फुल चाते हो और यह चाते हो कि नो कोई वायरस के इंफेक्शन का डर नहों और कुछ नहों तो बहुत इसको ही आख दूर दूर तक आपके आसपास नहीं है बस आप जिसके साथ आए हो वह आपके आसपास होंगे बाकी कुछ है यह नहीं पूरी वादी पूरी वैली संनाटे में हैं अब अभाद आपट अब अब इसम रहें तो थोड़ा सा डाउन भी जाएगा और बीच नहीं दो जग चाँ रास्ता भी तो आप चच्छ रास्ते पर चाँज़ नहीं होना और नहीं पक्का रास्ता ही पकड़ के चलना तो अब मैं उपर पहुंच के वीडियो गुनाता हूँ कोई ही नहीं यहाँ पर इसलिए तो आन भादा दिनी लगता कर दो कि लगता है बटक तो नहीं है बट आप में रस्ता पकड़ोंगे तो कोई इश्व नहीं हो अब हम आगे हैं केवल 200 मिटर दूर है सब्सक्राइब पॉइंट जैमा पोहलानी जैवी और बहुत ही अच्छा ट्रेक है बीजी तो थोड़े बहुत अच्छे रास्ते हैं बहुत थोड़े जूर के लिए पहुत ही शांदार सा मौसम है थोड़े बादल और कम होते हैं शायद भी और अच्छा मिलता बट अभी नेचर हमें जो ओफर कर रहा है वी आर इंज्वाईंग और जबर असका मौसम है और इबन कहने को यह थोड़ा सा च्छोटा सा ट्राइक है पक्त लौकड ने हमारे श बट मजार है और विर टाँ खनले है तो ड्योड वान लाएकर लाएकर ड्ला लाएकर लुडड तेसमीर में उड़ाइ वारा व्या पर दाखनाता बट मौसमिड़ा लाएकर व्योग व्या बट रहां है विय। वस्वाएकर विम्या दूफज एलोड व्यात्यावा ट्हां ठापशना सफ सब्सक्राइब की ट्रेकिंग के बाद इन सब में पॉइंट पे आगे हैं मंदिर माता का हमारे सामने बहुत ही शुन्दर सा है अभी मैं मंदिर की और अच्छे से व्यू कैप्चर करूंगा बट यहां हमारा ट्रेल इंड करता है जै माता दी पहलानी माता के मंदिर हम पहुँच चुके है जैसा कि आप देख सकते हो यह काली माता तो समर पर एक मंदिर है पहलानी देवी को पहलवानों की देवी कहा जाता है जैसा कि मैं लोकल से जब बात किया तो मुझे पता चला और यहां कापी स्रत धालो आते हैं इसके साथ ही मैं कुछ जानकारी विसाजा करना चाहिए। पहराणिक मानताओं के अनुसार पासार काल में यहां राच्छसों का बास था। तो जन्मानस काफी तरस्त था। तो काली मानने यहां पे पहलवान के रूप में हाथ में त्रिशूल लेके उनका संहार किया। तब से ही इस मंदिर का नाम पुहलानी पड़ा। यह मंदिर का पिछला हिस्सा है। यहां लोग अपनी मनवती मानते हैं और जैसा कि मैंने अदि आपको बताया था। त्रिशूल लेके माप्रकटमीती तो यहां त्रिशूल जो है हिंदू मानता का अनुशार निसान के तौर कर चड़ता है। जीवन की भाग दोड़ के बीच मानत समय थंसा जाता है। माता की आरती, महादेव के श्लोक और मंदिर में यग्यान उष्ठान की ध्वनी निश्चित ही आपके अंतरमन में एक उर्जा का संचार करती है। जीवन परियंद दन्भो के लिए यहां जरूर है। आप मेरे साथ साथ यहां के असीमित मनमोख दर्शे का आनंद लेजिए। कर दो लाइब हैं। तो अच्छी सी ट्रैकिंग के बाद मैंगी ना हो तो फिर क्या ही मज़ागा है तो वीके फास्ट पूट भी आपको यह मेलेगा मदलब यहाँ पे आप अराम से रेफ्रेश्मेंट ले पते हो को तरही स्वेस्वासài को खोने मेंगी तो हांसमे उक्तम तो कंदरश्में नाय के अराम हैं मैं लेखरेश्मे कि अधारा में आपको भोलायों नीचिकल यहां कि आप जो सबसाइए हैं फेसे भीन सर्दियों कि 17 10 हुआ है